Hello viewers, unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास मुझे डिवाइस ये है Realme 12 Pro Plus 5G smartphone. जहाँ कुछ इस तरीके से बॉक्स हमें नजर आता है और यहाँ पे बड़े अक्षर में 12 Pro Plus लिखा गया है, साथ ही साथ Realme का ब्रांडिंग। चारों तरफ यहाँ पे Realme 12 Pro Plus 5G और यहाँ पे Realme का ब्रांडिंग नजर आता है। प्राइस मेंशन किया गया है thirty four thousand nine hundred ninety nine rupees, लेकिन इससे भी काफ़ी कम कीमत है इस स्मार्टफोन की। और बॉक्स के पीछे हाईलाइट किया गया है डिवाइस के बारे में, जैसे कि periscope portrait OIS camera, Sony I M X eight nine zero O I S camera, इसके अलावा Snapdragon seven S Gen two जैसा एक powerful five G chipset, hundred twenty hertz refresh rate के साथ में कर्व विजर डिस्प्ले और सबमरीन ब्लू कलर में eight G B RAM one twenty eight G B ROM variant के साथ में मेरे पास एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है Realme की तरफ से Realme 12 Pro Plus 5G smartphone और एक ब्रांड न्यू स्मार्टफोन है। चलिए सबसे पहले इसी स्मार्टफोन को अनबॉक्स करते हैं। और ये भी देख सकते हो Realme 12 Pro Plus 5G smartphone को हमने अनबॉक्स कर दिया और जैसे ही अनबॉक्स करते हैं कुछ इस तरीके से ऊपर एक सेक्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। क्या है इसी के अंदर, चलिए देखते हैं। यहाँ पे देख सकते हो हमने यहाँ पे ओपन कर दिया है और जैसे ही ओपन करते हैं यहाँ पे सिम इजेक्टर, डॉक्यूमेंटेशन Realme की तरफ से और ये एक ट्रांसपेरेंट केस कवर, बढ़िया केस कवर दिया गया है। और आखिरकार सबमरीन ब्लू कलर में ये Realme 12 Pro Plus 5G smartphone। और बाकी देखा जाए तो यहाँ पे 67 वाट का एक सुपर वूक चार्जर भी बॉक्स के अंदर दिया गया है। इसी के अलावा यहाँ पे एक type A to type C cable भी नजर आता है। तो ये सभी बॉक्स कंटेंट, ये smartphone Realme 12 Pro Plus 5G smartphone बहुत ही बढ़िया लुक्स एंड डिजाइन के साथ में हमें यहाँ पे Realme की तरफ से Realme 12 Pro Plus 5G नजर आ रहा है। एक ब्रांड न्यू स्मार्टफोन है, काफी खूबसूरत स्मार्टफोन है और खास करके जो कलर है सबमरीन ब्लू कलर, बहुत ही बढ़िया कलर के साथ में ये स्मार्टफोन। इस डिवाइस में दो अलग अलग कलर है, सबमरीन ब्लू ये जो कलर, इसके अलावा नेविगेटर बीज और एक कलर इस स्मार्टफोन में है। तो काफी बढ़िया कलर भी इसी स्मार्टफोन में दिया गया है और डिजाइन देखिए कितना मस्त लग रहा है। और जो बैक बॉडी है खूबसूरत लेदर फिनिश के साथ में यहाँ पे बैक बॉडी दिया गया है, लेदर फिल बैक बॉडी। और स्मार्टफोन की बैक बॉडी में यहाँ पे ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप कितना मस्त तरीके से डिजाइन किया गया है और साथ में एलईडी फ्लैश और यहाँ पे मेंशन किया गया है हंड्रेड ट्वेंटी एक्स कैमरा। और स्मार्टफोन की जो यहाँ पे लाइनर खींचा गया है गोल्ड कलर में, कितना खूबसूरत लग रहा है। और जो कैमरा पार्ट है इसके चारों तरफ कुछ इस तरीके से एक रिंग बनाया गया है गोल्ड कलर के साथ में, खूबसूरत कैमरा मॉड्यूल इस बार इसी स्मार्टफोन में प्रोवाइड कर दिया गया है। मुझे तो खास करके first look, first impression Realme 12 Pro Plus 5G smartphone की काफ़ी अच्छा लगा। आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिए। और डिवाइस को पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल फील होता है क्योंकि लेदर फील बैक बॉडी दिया गया है। और इस स्मार्टफोन की वेट के ऊपर बात करूँ तो 196 ग्राम इस फोन की वेट है, वजन ठीक ठाक है, ओके है। और इसी स्मार्टफोन की जो थिकनेस है eight point eight M M thickness के साथ ये स्मार्टफोन। और ये जो स्मार्टफोन है I P sixty five dust and water resistant भी है। इसी स्मार्टफोन की लेफ्ट हैंड साइड में देखा जाए volume up and down button, power button नजर आता है। नीचे की तरफ speaker grill, type C port, microphone and SIM tray दिया गया है।
डिवाइस के ऊपर की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे noise cancellation microphone, again speaker grill, यानी डुअल स्टेरियो स्पीकर के साथ ये स्मार्टफोन है। नीचे की तरफ एंड ऊपर भी, और डिवाइस की साइड में कुछ भी नहीं है, नीट एंड क्लीन है। तो ओवरऑल डिवाइस की जो लुक्स, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी है बहुत ही अच्छा है, काफ़ी बढ़िया डिजाइन है। और same design, similar design Realme 11 Pro, 11 Pro Plus में भी हमें देखने को मिला था एंड सेम उसी के तरीके की डिज़ाइन इसी स्मार्टफोन में भी हमें दिया गया है, थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस किया गया है। बाकी इसी स्मार्टफोन के डिस्प्ले के ऊपर बात करूँ तो एक काफ़ी अच्छा खासा डिस्प्ले यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। थ्री डी कर्व शेप में यहाँ पे डिस्प्ले नजर आ रहा है, पंच होल कैमरे के साथ में खूबसूरत कलरफुल डिस्प्ले, क्योंकि डिवाइस में एमोलेड स्क्रीन दिया गया है 1 बिलियन कर्व्स के साथ में इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले है। और डिस्प्ले जो यहाँ पे रिफ्रेश रेट दिया गया है 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में इसी स्मार्टफोन की डिस्प्ले है। जो ब्राइटनेस है 915 निट्स टाइप का यहाँ पे पीक ब्राइटनेस दिया गया है। 6.7 इंचेस का यहाँ पे फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन दिया गया है, 1018 टू 2412 का पिक्सल्स दिया गया है, 394 पी पे रखा गया है। तो देखा जाए एक बेहद अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले है, अच्छा खासा एक्सपीरियंस मिलेगा। और आजकल मिड बजट के जितने भी स्मार्टफोन है सब में थ्री डी कर्व शेप में कुछ इस तरीके से डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया जाता है और इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। तो प्राइस रेंज के हिसाब से मैं कहूँगा कि अच्छा क्वालिटी का यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है, ठीक ठाक है। फिर भी अगर इससे बेटर यहाँ पे क्वालिटी दिया जाता है डिस्प्ले में तो डेफिनेटली मजा ही आ जाता है, जैसे कि Redmi Note 13 Pro Plus 5G smartphone में जिस तरीके से यहाँ पे डिस्प्ले प्रोवाइड कर दिया गया है, बेहद अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले है, जो मैंने unboxing ऑलरेडी कर दिया है, चैनल पे जाके चेकआउट कर सकते हो Redmi Note 13 Pro Plus 5G smartphone की। उसमें प्रो एमोलेड स्क्रीन का उपयोग किया गया है 68 बिलियन कलर के साथ में उस स्मार्टफोन की डिस्प्ले है। तो सोच सकते हो कितना बढ़िया क्वालिटी का डिस्प्ले, कितना अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। फिर भी ये स्मार्टफोन खराब नहीं है, डिस्प्ले के मामले में ओके है, ठीक ठाक है। इसके अलावा डिवाइस की अगर हम बात करें रैम के ऊपर तो इसमें एट जी बी रैम है और one twenty eight G B ROM दिया गया है। तो इसके अलावा डिवाइस में eight G B, two fifty six G B और twelve G B, two fifty six G B और दो वेरिएंट मिलता है। और डिवाइस में जो चिपसेट दिया गया है प्रोसेसर, वो भी कमाल के यहाँ पे चिपसेट दिया गया है क्वालकॉम की तरफ से, एक बढ़िया चिपसेट, नया चिपसेट इसी स्मार्टफोन में दिया गया है। Qualcomm Snapdragon seven S Gen two जैसा एक powerful five G chipset, four N M base ये एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, two point four zero gigahertz clock speed के साथ में। और डिवाइस में यहाँ पे एंड्रॉइड 14 मिलता है, Realme U I five point zero latest U I यहाँ पे मिल रहा है। और जीपीयू के ऊपर बात करूँ तो एड्रीनो 710 जीपीयू दिया गया है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं Realme 12 Pro Plus 5G smartphone में बढ़िया ही मिलेगा, काफी अच्छा खासा। गेमिंग एंड स्पीड के मामले में Realme 12 Pro Plus 5G smartphone बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है, काफी पावरफुल दमदार स्मार्टफोन है। और जो डिवाइस में एट जी बी रैम है इसके साथ में एडिशनल एट जी बी रैम दिया गया है, एट प्लस एट। और जो ट्वेल्व जी बी रैम है उसमें ट्वेल्व जी बी एडिशनल और रैम मिलता है, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व जी बी। और चलिए अब बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की बैटरी परफॉर्मेंस के ऊपर। Realme 12 Pro Plus 5G smartphone में जो बैटरी दिया गया है फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी इसमें दिया गया है और फास्टिंग सपोर्ट भी दिया गया है सिक्सटी सेवन वाट का। डिवाइस को 19 मिनट में 50% तक चार्ज कर पाओगे 67 वाट सुपर वूक चार्जिंग सपोर्ट के साथ में। और बॉक्स के अंदर 67 वाट का चार्जर भी दिया गया है और 5000 milliampere battery obviously full day backup आराम से दे देगा। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन की जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है, डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है और यहाँ पे मैंने सेट कर दिया है। अब चलिए देखते हैं किस तरीके से काम करता है। ये देखिए फिंगरप्रिंट स्कैनर कितना फास्ट है, जैसे ही टच करता हूँ तुरंत अनलॉक हो जाता है। इसके अलावा डिवाइस में पिन पैटर्न और फेस अनलॉक का भी ऑप्शन अवेलेबल है, आप इस्तेमाल करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन फेस अनलॉक इतना ज़्यादा सिक्योर नहीं रहता जिस तरीके से पिन पैटर्न रहता है। अब बारी है इसी स्मार्टफोन की कैमरा स्पेसिफिकेशंस के ऊपर। डिवाइस में यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया गया है, ओएस ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ में। जी हाँ, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा अपर्चर एफ 1.8 के साथ में 64 मेगापिक्सल का प्रीस्कोप टेलीफोटो लेंस दिया गया है, 64 मेगापिक्सल 3x optical zoom के साथ में अपर्चर एफ 2.8 के साथ में। और डिवाइस की जो तीसरा कैमरा है वो है अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, जी हाँ 8 मेगापिक्सल अपर्चर एफ 2.2 के साथ में। और डिवाइस की जो सेल्फी है वो है 32 मेगापिक्सल। इसमें सेल्फी में ten eighty P thirty F P S यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन अवेलेबल है, लेकिन रियर कैमरे के साथ यहाँ पे फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। और ये रहा सेल्फी 32 मेगापिक्सल, शानदार क्वालिटी जो आउटपुट है, रिजल्ट है Realme 12 Pro Plus 5G smartphone की बहुत ही बढ़िया है। आउटस्टैंडिंग लेवल की यहाँ पे हमें फोटोग्राफी देखने को मिल रहा है। डिवाइस के रियर कैमरा हो, अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के साथ में मैंने काफ़ी सारा फोटोज क्लिक किया है और लिटरली बताओ तो इसी स्मार्टफोन की जो मुझे यहाँ पे कैमरा रिजल्ट मिला, आउटपुट मिला, वो प्राइस रेंज के हिसाब से बहुत ही बढ़िया लगा। फोटोग्राफी के मामले में हो, वीडियोग्राफी के मामले में हो, ये डिवाइस काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है। कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन है और बजट रेंज में काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे कैमरा रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है। और वीडियोग्राफी के ऊपर क्या ही बात करूँ, फोर के वीडियो थर्टी एफ पी एस पे रियर कैमरा के साथ आप शूट कर पाओगे या फिर टेन एटी पे thirty F P S, sixty F P S, hundred twenty F P S तक सपोर्ट करता है। और सेल्फी के साथ यहाँ पे फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, टेन एट्टी पी मिलता है थर्टी एफ पी एस। अब चलिए बात कर लेते हैं इसी स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। क्या है Realme 12 Pro Plus 5G smartphone की कीमत। इसी स्मार्टफोन में तीन अलग अलग वेरिएंट है। इसका जो eight G B one twenty eight G B variant मेरे पास है, इसका प्राइस है twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी थाउजेंड। जी हाँ, तीस हज़ार में आपको आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरियंट मिलता है। इसी स्मार्टफोन की eight G B two fifty six G B variant का प्राइस है thirty one thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी टू थाउजेंड का ये स्मार्टफोन है। यानी डिवाइस की आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी वेरियंट का प्राइस है बत्तीस हज़ार। और इसी स्मार्टफोन की जो twelve G B RAM and two fifty six G B ROM variant है, अपर वेरियंट, उसका प्राइस है thirty three thousand nine hundred ninety nine rupees, यानी ऑलमोस्ट थर्टी फोर थाउजेंड का स्मार्टफोन है। यानी बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी वेरिएंट का प्राइस है चौंतीस हज़ार। यानी स्मार्टफोन की जो शुरुआती कीमत है वो है तीस हज़ार। इसके अलावा eight G B two fifty six G B variant का प्राइस है बत्तीस हज़ार और जो स्मार्टफोन की twelve G B two fifty six G B variant है उसका प्राइस है चौंतीस हज़ार। तो प्राइस रेंज के हिसाब से, स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से देखा जाए तो एक बढ़िया डिवाइस है, कमाल के फीचर्स के साथ में इंडियन मार्केट में इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया गया है। मुझे तो प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक ठाक डिवाइस लगा, अच्छा ही लगा। आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर। तो ये तो दोस्तों इसी स्मार्टफोन के Unboxing और इसी स्मार्टफोन के बारे में उम्मीद है आप सबको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही guys, bye bye, take care and जय हिंद।